सामके वीर ओफ फोर्चुन शोवे आपका श्वागत है चलो हमारी कंटेस्टेंज को स्वागत करें राइप साइट पर है स्वीट स्माट और कमाल का टेस्ट रखने वाली सुजन लेप साइट पर है पहादूर, सिपी और कमाल का सेंस और यमर रखने वाली समेंथा और जम पता लोगाएंगे कि दोनों में से मैजिक में जादा अचा कौन है चिरू और हम चिरू कर रहे हैं और हमारा पेलग सवाल है सबसे मैजिकल प्लीचर कौन है सबसे आसान सवाल है जाहिर है, वो यूनिकॉन है और ये मैखुल सही हाई तुम्हें असा क्यों लगता है मैं जाते हूँ ये सच नहीं है वो है यूनिकॉन मैं तुम्हें लेख लूगी क्राप्स का कॉम्पिटिशन मैं और कितनी देन इंतजार करूँ क्या मुझे टाइम पर आनी के लिए एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलेंगे शान्त हो जाओ घबराओ मत मैं आगे हूँ लगता है किसी ने हॉर्ण विंग होर्स बनने का सोच लिया है मुझे विश्वास है कि सबसे अच्छे माजिकल क्रेचर का माजिक आज में भी मदद करेगा और हम इसे अपने पहले टास्क में चेक करेंगी जो है लिखे हुए अबजेक को ट्रांस्फॉर्म करना युने को उनकी टीम की तरफ से सिवने काम करने के लिए सिंपल पैन को चुरा है बस कुछ देर और और ये इतना सिंपल नहीं रहेगा हम जंक्शन को कवर करने के लिए इस पर मिनी पॉम पॉम स्टिप काएंगे और मुमिक की फैंचमेंट तनी माज पर को ट्रांस्फॉम करने का तैसला किया बाह ज़रा देखो वो कितना खुपसूरत है आप जितनी मस्ती करना चाहें कर सकते है चलो थोड़ी सेल्फ हार्डिंग क्ले लिए और उससे यूनिकॉन हौन की शेप बनाएं और अब टूथपिक से हम रिलीव बनाएंगे बस कुछ डाइगनॉल रिस ऐसे ठीक है अब मेरा काम शुरू करने का वक्त है बढ़िया मैं मार्कर पर फाब्रिक का बड़ा सा पीस्टिप काऊंगी इस तरहां और छोटा वाला कैप पर जाएगा सबसे जरूरी यह है कि साइजेज में मिस्टेक्स ना हो इसी भी यूनिकॉन टीमें एक बालिक पेन तक पहुँच गई है गोल्डन हॉन के बिना कोई माजिकल यूनिकॉन नहीं होता अब बस दो क्यूट कान लगाने बागी है और पेन को एक्स्ट्रा ग्लॉस देना है हाँ नो कहा है साम तुम क्या कर रहे हो क्या तुमने मुझे नुक्सान पहुँचाने का सोचा है इसे वापस दो ओ प्लीज जैसे भी मेरा काम खतम होने वाला है मुझे बस खुबसूरत फ्लिपर ड्रॉक करना है और उसे मार्कर पर लगाना है हाँ हम शाइनी फोम पेपर से दो एक जैसे पार्ट्स काटेंगी और अब हम उन्हें आपस में चिपका देंगी इस तरहां और इस पूरे हिस्से को मार्कर के क्याप पर लगा देंगी हो गया ये तो पोम पेपर के लिए कमाल का आइडिया है मैं इसे अपनी यूनिकॉन के लिए कूल फेरी बाल बनाऊंगी बढ़िया, मुझे देखने दो ने तो मैं देखते हूँ तुमारे पास क्या है बा, देखो, ये कितना शाइनी है मैं तुमारी मदद करते हूँ ये पकड़ो साम हाँ, कितनी गंदगी है एक स्पेशल और्गिनाईजर के बिना ये करना ना मुम्किन है चलो एर फ्लास्टेशन को रोल करें ये कमाल का बना है और इसे रेगुलर डक्टेप डिस्पेंसर चे चिपका दें हम सारे बंप सही कर देंगे स्यू को एक होन वाले होर्सिस पसंद है पर मुझे सी होर्सिस पसंद है और हो गया तम जा सकते हो क्या दिख नहीं रहा सी होर्सिस के टेल बना रही हूँ चलो इसे ऐसे रोल करें और अब हम इसे सही जगा पर लगा सकते हैं बस अच्छे से दबाएं यह भी इसे अच्छा दिखा है पर कुछ कमी है ब्राइट सेक्विंस कमाल के स्केल्स के तरह लगेंगे और सी होर्स को माजिकल ग्लो देंगे वाह कितना खुब सूरत है आउट आराम से हाथ अटाओ एर प्लास्टेसन हाड होकर हमारे सी होर्स को पोली ग्लो देगा और फिर उपर से फ्लियर नेल पॉलिश लगाएंगे ये कमाल का है लेडिस और जिट्लमेन पर ये काम कैसे करता है आसान है हमेदेसिट टेप निकालेंगे और वाला कमाल है रिपेंजर को देट पॉइंट मेरा मज़ा मॉमिट को ये सबसे खुब सूरत है पर इसमें एक ही अधेसिट टेप है अब ये हुई ना बात चलो इस बार यूनिकॉन को सॉफ्ट पिंक बनाए ये बेस्ट कलर है हाँ जर्च को मक्खन लगा रहे हो चुजन स्मार्ट हो ओ प्लीज कुछ डीटियोर को हाइलाट करने के लिए चलो नियल पॉलिश लगाए और फिर माजिकल गोल्डन डस्ट लगाए बढ़ गया अब हमारी कंस्ट्रक्शन को जोडने का वक्त है और अब में ट्रिक वोश्ट ये कितना खुब सुरत है रुको सी होस्ट कैसी आवाज निकालते है और पैसी अब कंस्ट्रक्शन को मुश्किल बनाने का वक्त है हमारे कंस्ट्रक्शन को अगाल टास्क मिल गया जो है बूप मार्क्ट बनाना पर इस बार स्यों मुमेट क्राफ्ट बनाएगी नहीं योटना अच्वा नहीं लग रहा और ये भी नहीं हाँ चलो इससे इस्तमाल करें अब हम स्टेंसिल के हिसाब से मुमेट की टेल को ध्यां से काट लेंगे और रवन में रख देंगे साम क्या तुम हाँ हाँ मुझे दो ये मैं खुद बना लूँगी इस दौरान मैं स्केल्स बना लेती हूँ हम उनी प्लास्टिक स्टो की मदद से खले से बाहर भी निकाल लेंगे ये आसान है चलो फिन को और नाच्रल लुक दे और फिर सब कुछ दबारा बेकोर पेइंट करें प्स्स सिव देखो मुझे क्या विला ओ खूल क्यों शुक्रिया और कितनी आसान इसे राइवल्स एक दूस्टे के असिस्टेंस बन गई चलो थोड़ा और लेटर डालते हैं ओ मुझे बहुत पसंद है हम टेल को क्योट ड्रॉइंग पर लगाएंगे और सबसे अच्छा बुकमाग बना लेंगे मैंने तो अभी तक कुछ भी नहीं बनाया तुमने देखा ही नहीं कि मैंने क्या सोचा है बल्कुल योनिकॉंस मेरे बस की बात नहीं है पर मुझे पता है वो कहां से है यहां एक रेंगो है मेरे थोड़ा अलग होगा बस देखना यह कैसे चमकेगा बस वोम पेपर मेरा बुकमाक तुमसे ज़्यादा क्रियेटिव है क्या तुमने सबर ना करना साम से सिखा है क्या कहा तुमने ओ माफ करना मिस्टर शो होस्ट अब चलो टेसल को इस तरह लगाते हैं दाकि व्यारी से टेल बन जाए और दो चबी लेक्स लगाए रिलेव को मत भूल जाना हाँ हाँ शुक्रिया मुझे लोगों को इस करने वाले चाप बहुत पसंद है अब हम एक्रोलिक पेंड से हूव्स पर गोल्ड लगाएंगे और युनिकॉन को नियल पॉलिश से मिस्ट्यूरियस और कमाल का क्लो देंगे तो क्या तुम सब फाइनल टच के लिए तयार हो तो चलो और सब कुछ तयार है यलो सेव लीडीज लीडीज तब मेरे साथ क्या कर रही हूँ मैं याव बिनेट ऐसे चुनो तो तुमें फॉइल बॉल किसलिए चाहिए साम खेर तुमने हमारा अगला टास्क सुना ही है पेंसिल स्टांट बनाना है मैं अपना सेशल की शेप में बनाऊंगी ये बेस बनेगा और अब हमें इस पिंक क्ले को अच्छे से घूनना होगा खेर हम भी क्ले से काम करेंगे गलफ्स बहन कर शुरुआत करने के लिए चलो रेंबो की शेप बनाएं प्लाम सॉसेज को रोल करें ठीक है बढ़िया और इसे आर्ट की तरह बेंट करें और अब मुझे पेंसिल्स और पेंस के लिए कुछ होल्स बनाने है यह वाम नहीं है खुद देख लो अब मैं ध्यान से फॉल फ्रेम को राप करूंगी आराम से स्पार्विल में और वो भी हर तरफ से हमें कुछ ऐसा मिलेगा पर असली सीचल बिल्कु स्मूध नहीं होते चलो यह करें और फिर इसे अवन में डाल दे जब तक समानता अपने शेल पर काम कर रही है मैं अपना स्टेशनली रेंबुक ब्राइट बना लेती हूँ यह नाम कूल है है न? हाँ मुझे पता है तुम्हारे क्राफ में कुछ कमे हिससे हो सच पे? पर क्या? खेर, अब मेरे पास उससे आगे निकलने का वक्त है थोड़ा सा मोमेड माजिक बर्या और टॉप पर थोड़ा पर ग्लिटर मैं इसके लिए ड्राइब रश इस्तेमाल कर रही हूँ समाता की बाते स्यूको ड़ाती है पर उसे पता है कि उसके ट्राफ में क्या कमी है एर क्लाउड यह यहाँ पर बिल्कुल सही लगेंगे चलो इनके शेप पर थोड़ा काम करें इस तरहाँ अहाँ खेर मेरे ख्याल से यह कमाल का बना है और अब सब कुछ अच्छा है पर तुमारा स्टार्ण मेरे वाले के सामने कुछ भी नहीं है इसमें ज़ादा समान आता है सेमान्था वण सेव जीरो पर मेरा टेबल पर खड़ा हो सकता है दुभारा नहीं ठीक है, अब आज के सब्से ख़तरनाफ कोंपटिशन का वक्त हो गया है! सिव, सबाता और सिजर्ज! उनिकॉन टीम ने क्लीए को में प्राफ्टिंग के लिए सुना है! उनिकॉन जिब, ये तो सब्ता है! देखो कितनी क्यूट है! हमें प्ले को अच्छे से सुखाना होगा और फिर हम अपनी पैंटिसी को शुरू कर सकते हैं आइज और नॉस्ट्रिल्स को ब्लाक मार्कर से हाइलाइट करें और हमारा हैंटसुम दोस तयार हो जाएगा वास्लीन सीजर्स को पार्श्मेंट पेपर से चिपकाने से रोकेगी क्योंकि मैं ग्लू गन से काम करूँगी इसे बड़ो की निगरानी में ही इस्तिमाल करें दोस्तों और इस तरहां सीजर्स का हैंडल फिन की शेप ले लेगा ग्लू को यहां से खोलना मत भूलना ताकि सिजर्स खोल चके चलो फिन की शेप पर काम करें इसे हीटेट टूल से पिगलाएं और अब हम ग्लू को आम वाइट ग्लू से कवर करेंगे क्या तम पक्का कोई गलती नहीं कर रही हो खेर मैं और किस तरह से सजाओं क्या तम मुझसे पूछ रही हो यह तुम्हारा क्राफ्ट है चलो देखें इससे क्या बनेगा अब यह शाइन करने का वक्त है इसे जादा कुछ भी करना ना मुम्किन है यह शांदा है अब यह कमाओ का बनाए मॉमेंट्स और फाइनल टच एक प्लॉलिक वार्निश अलिक नॉली व्यूवर्स आपको कौनसे से जादा पसंद आए मॉमेंट्स के लिए लाइक करें और के लिए सब्सक्राइब और अब जजिस पॉइंट्स को काउंट करेंगी और आप कब तक सब कुछ देख सकते हैं करेंगी और चलॉपर्स आपको काईवर्स आपको करेंगी प्यादरियों को करयाम मॉम्यूवर्स आपको कुछ देख से जाओ मॉम कुछ도 आपको प्रॉबल Ee ओ, मुझसे कॉम्पिटिशन का रिजर्ट जाने के लिए इंतजार नहीं हो रहा क्या, हारने के लिए इंतजार नहीं हो रहा, सुजी ठीक है लेडी, मैंने पैसलाग कर लिया है आज का विनर है पिंस्प्लेट प्लाइ क्या, अगर नई स्टेशनरी मुझे मिल जाए, तो क्या फर्ट पड़ेगा ओ, अच्छा, खेर, ये तुम्हारी ही गलती है क्या हो रहा है दोस्तों, हमी उमीद है कि आपने भी उतनी मस्तिकी होगी, जितनी हमने की हमारी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्या है